फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी स्कीन हुआइटनी मिल्क फेसियल फ्रेंट्स मिल्क हमारे स्कीन को फेर बनाने के लिए बहुत ही आच्छा होता है मिल्क में लाक्तिक एसिड होता है जो हमारे स्कीन टोन को लाइटन बनाता है स्कीन से देश स्कीन को remove करता है ये milk facial आपके स्कीन को जल्दी ही fair, bright और glowing बनाने के लिए बहुत आच्छा facial है तो चलिए इस facial को बनानाई सूर करते हैं इस फेशियल को में तीन स्टेम में करूंगी, क्लिंजिंग, स्ट्रोबिंग और फेश प्याग हम बनाएंगे, तो चलिए देखते हैं, फास स्टेम में हम बनाएंगे क्लिंजर, तो क्लिंजर बनाने के लिए, एक बॉल में एक चमच कच्छा दूद, यानि की रॉब मिल्क ल सकते हैं इस आच्छे से मिला लेजिए तो लिजी हमारा क्लेंजर रेडी हो गया है अब इसको लेकर एक कोटन बॉल में इस तरह से दिब कर लेजिए और फेस को आच्छे से क्लीन कर जिए ओड़ा फ्रेंड्स डॉम मील्क स्कीन कंपलेक्शन गो इंप्रूब करता हוש और लेमोनजूस के उपर एक बझा काम करता है जिसे कीन आच्छे से क्लीन होता है और फ्यर बनता है आच्छे से क्लीन करने के बाद आढ़ नार्माल पानी से फेसको दो लिजिए अब सेकेंड स्टेप हम करेंगे स्क्रबिंग तो स्क्रबर बनाने के लिए आप लिए एक चामज राइस फ्लोर यानिकी चाबल का आता और इसमें ले लिए एक से दो चामज रो मिल्क यानिकी कच्चा दूद और इसे अच्छे से मिक्स कर लिए अब इस मिस्टर को लेकर आप आपके फेस पर अच्छे से इस तरह से लगा लिजिए और इससे मसाज कीजिए रूप्ल गर्याश करना ही तो इस तरह से एक से 20 मिनिट के लिए मसाज किजी रॉव मिल्क यानि की कच्चा दूद में होता है विटामिन्स मिनेराल्स और प्रोटीन्स जो हमारे स्कीन के रंग को निखरता है और इसमें बनाता है प्रोटीन्स जो हमारे स्कीन से सारे डेश्ट को क्लीन करता है और आपको स्कीन को बहुती फ्यार बनाता है शॉप्ट स्मूथ अन ग्लोइंग बनाता है और यह एक बहुत आच्छा स्क्राबर भी है इस तरह से स्क्राब करने के बाद आप आपके फेश को दो लिजिए अब हम बनाएंगे फेशने ये इसके लिए आप याप लिधी एक चामच मेडा और इसमें लिजिए एक चामच हनी और इसमें हम लेंगे एक चाम 서्यष रोज्यम यानि की गुली अद। आल और इसमें हम लेंगे एक चे दोशा मस कच्छा दूद और इंडसारे चीजों को अच्छे से मिस कर लिजिए तो लिजिए हमारा स्कीन हुआइट निंग फेस प्याक बनके रेड़ी है अब इसे लेकर आप आपके फेस बे अच्छे से लगा लिजिए ये फेस प्याक स्कीन से पिगमेंटेशन डार्स पर्ड और स्वन्ट्यान को रिम्मूब करेगा और स्की स्कीन कंप्लेक्शन को दिन बार दिन फेर बनाएगा इसे अच्छे से लगा कर 15-20 मिनिट के लिए रखिए और उसके बाद थंडे पानी से फेस को धोलीजिए देखिए 15-20 मिनिट के बाद दोलीजिए फ्रेंट्स आप लाइफ रेजल देख सकते हैं तो फ्रेंट्स फेर और ब्राइट स्कीन पाने के लिए आप इसे स्कीन वाइटनिंग मिल्च फेसियल को विक में एक बाद जरूर किजिए इसे आपके स्कीन टोन धीरे धीरे इंप आज का वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक जरूर कर लेना और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे ताकि मेरे सारे वीडियो आपके पास पहुंसर के फिर मिलेंगे बाए बाए